नमस्कार दोस्तों, आज हम लोहड़ी स्पेशल तिल और गुड़ के लड्डू बना के घर पे तैयार करेंगे। ये मार्केट से भी अच्छे घर पे ही बन के तैयार हो जाते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 100 ग्राम सफ़ेद वाली तिल का इस्तेमाल किया है। तो तिल को अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिए। अगर तिल आपकी 100 ग्राम है तो 100 ग्राम गुड़ भी होना चाहिए। गुड़ को एकदम छोटे टुकड़ों में तोड़ लीजिए और तिल और गुड़ का रेशियो यही रखना है। और सबसे पहले हम तिल को भून लेंगे। तो तिल को लो टू मीडियम फ्लेम पर भूनना है, क्योंकि ये तिल बहुत जल्दी भून के तैयार हो जाती है। तो एकदम धीमे से मध्यम आँच रख के इसे पाँच से सात मिनट आप भूनेंगे तो ये भूनकर तैयार हो जाती है। बस तिल का थोड़ा सा रंग चेंज हो जाना चाहिए और थोड़ी सी वो फूल जाए तो समझ लीजिए कि आपकी तिल रोस्ट हो चुकी है। तो तिल हमारी भुन चुकी है, रंग आप देख सकते हैं थोड़ा सा चेंज हो चुका है। इसे हम एक प्लेट में निकाल देंगे और सेम कढ़ाई में फिर से इसे मीडियम फ्लेम पर रख देंगे और इसमें एक छोटा चम्मच देसी घी डाल देंगे। देसी घी डालकर आप इस लड्डू को बनाएंगे तो आपके लड्डू का टेस्ट तो अच्छा होगा ही और आपके लड्डू जो है एकदम चमकदार बन के तैयार होंगे। और इसी में गुड़ को डाल देना है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि जब भी आप गुड़ से कोई भी चीज़ बनाते हैं तो गुड़ को एकदम बारीक टुकड़ों में कर लीजिए, क्योंकि गुड़ जो है मेल्ट होने में अगर ज़्यादा समय लगेगा तो आपके गुड़ का पाक ख़राब हो सकता है और जितना छोटा टुकड़े में आपका गुड़ होगा जल्दी से मेल्ट हो जाएगा और अच्छी तरह से पाक बन के तैयार होगा। तो इस गुड़ को पाँच से सात मिनट तक आप लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे तो ये अच्छी तरह से मेल्ट हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए हमारा गुड़ मेल्ट हो चुका है। इसे थोड़ा सा और पका लेना है, तीन चार मिनट और आप पकाएंगे तो इसका पाक भी तैयार हो जाएगा। तो जब आपके गुड़ में इस तरह के बुलबुले उठने लगें तो आप गुड़ के पाक को चेक कर लीजिए। तो गुड़ के पाक को चेक करने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप कटोरी में पानी ले लीजिए और इस गुड़ में से तीन चार बूंद उस कटोरी में डाल दीजिए और उसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए। तो जब तक आपके गुड़ का पाक ठंडा होगा तब तक यहाँ गैस की फ्लेम को बंद कर देना है, क्योंकि जब तक हम गुड़ का पाक चेक करेंगे तब तक पता चलेगा कि गुड़ का पाक कड़ा हो जाएगा। तो अगर आपके गुड़ की बूंद पानी में नहीं फैलती है या फिर इस तरह से उसे निकाल कर देखिए, इस तरह से आप खींचते हैं, अच्छी तरह से खींच जा रही है तो पाक बिल्कुल आपका रेडी है। तो गैस बंद करने के कारण गुड़ हम लोग का ठंडा हो चुका है। फिर से हम गैस की आंच को धीमी आंच पर खोल देंगे और खोलने के बाद तुरंत इसमें भुनी हुई तिल को मिला देना है। तिल को मिलाते समय एकदम हाथ को फटाफट चलाइए, एकदम जल्दी से तिल को मिलाइए। और यहीं पर यदि आप अपने लड्डू में मूंगफली या फिर गरी का बुरादा या फिर कोई भी ड्राई फ्रूट्स मिलाना चाहते हैं तो वो भी इसमें आप डाल के मिला सकते हैं। और जल्दी जल्दी से मिश्रण को मिलाइए और मिलाने के बाद आप इससे लड्डू बना लीजिए, क्योंकि जैसे जैसे ये मिश्रण ठंडा होगा वैसे वैसे जमना शुरू हो जाएगा तो आपको लड्डू बनाने में दिक्कत होगी। तो अभी हमारा मिश्रण बहुत गर्म है, तो इससे लड्डू बनाने के लिए आप पानी का इस्तेमाल कीजिए। एक कटोरी में पानी ले लीजिए और दोनों हाथ को अच्छी तरह से भिगा लीजिए। दोनों हाथ को भिगाने के बाद आप इसमें से थोड़ा-थोड़ा मिश्रण हाथ में उठा के जितना छोटा बड़ा आपको लड्डू बनाना है उसमें से गोल गोल इस तरह से करके बना दीजिए। बड़े आसानी से बन जाएगा आपका लड्डू। अगर आपका मिक्सचर यहाँ बहुत ज़्यादा गर्म है, हाथ जल रहा है, तो समझ लीजिए कि आपके गुड़ का पाक बहुत कड़ा बन के तैयार हुआ है। उससे अगर आप लड्डू बनाएंगे तो वो आपके दांत से टूटेगी भी नहीं। लेकिन मेरे गुड़ का पाक एकदम अच्छा बन के तैयार हुआ है। तो यहाँ पे एक लड्डू देखिए मेरा कितना बढ़िया बन के तैयार हुआ है। बिल्कुल इसी तरह से सारे लड्डुओं को बना लेना है। तो आप चाहें तो अकेले इन लड्डुओं को बना सकते हैं या फिर घर के किसी मेम्बर की भी आप हेल्प ले सकते हैं या फिर दोनों हाथ से बनाइए तो भी जल्दी से बन के तैयार हो जाएगा। और इसी तरह से सारे लड्डुओं को बना लेना है। लड्डुओं को बनाने के बाद कम से कम एक घंटा के लिए छोड़ दीजिए सेट होने के लिए। एक घंटे में ये अच्छी तरह से सेट हो जाते हैं, बिल्कुल मार्केट की तरह से बन के तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पर हमारे सारे लड्डू बन के तैयार हो चुके हैं। सौ ग्राम तिल से इतने सारे लड्डू बने हैं। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में रख के कम से कम एक से दो महीने खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। और आप देख सकते हैं कि कितने प्यारे एकदम मार्केट की तरह से बन के तैयार हुए हैं। इन्हें सेट होने के बाद मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी कि ये कितनी अच्छी तरह से बने हैं। ये लड्डू ना ही बहुत नरम बने हैं और ना ही बहुत कड़े बने हैं कि दांत से टूटेंगे नहीं। देखिए एक घंटे के करीब हो चुका है, इसे तोड़ने पे भी थोड़ी सी मेहनत लग रही है और खाएंगे आप तो ये मुंह में घुल भी जाएंगे, ऐसे बन के तैयार हुए हैं। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर चैनल पर नए हैं, मेरी और भी रेसिपी देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं आप लोगों से मिलती हूँ फिर किसी अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।